हेलो इंडाम राम दोस्तों कैसे हैं आप सभी जरूर बताईएगा जैसा कि आप जानते हैं मैं अभी मायके में हूं तो अभी सूबह के साथ बज रहे हैं और हमारा नास्ता बदना शुरू हो गया है मैं नास्ता बना रही हूं तो अभी आपको दिखाती हूं मैं है आलू चना बना रहे हैं आप लोग भी इसको ट्राइ करिएगा टेस्टी नास्ता है और हेल्दी भी यह देखिए आलू और प्याज को अच्छे से पका लिया है अब चने को ज्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि उसमें अंकुरित है बस हलका सा स्टीम हो जाएगा बस इतना ही करेंगे और नमक मसाले डालेंगे इसके उपर बस थोड़ी देर बस पक जाने के बाद मिला के और फिर इसको शरू करेंगे यह आप लोग भी बना के जरूर देखना आज देखिए अब ही हमने क्या डाल रहे है हल्दी इसमें और इसमें उपर ही डाल के रखेंगे नी चलाएंगे नहीं पहले जिससे की नीचे जहोसमें पेदी में इसके चिपके नहीं यह देखिए हल्दी डाल दिया जरा सा यह गरम मसाला है इधर का पिशा हुआ गरम मसाला है बहुत जरा सा ही अच्छा तेज़ दे देता है और यह थोड़ा से जीरा और सब्जी मसाला जो होता है वहीं करना है नमक डाल दिया अब धर दिया हमने इंडेक्शन कितने पर यह भी मियास पर इसको पकले दे रहे हैं आई यह तब तक मैं इसके साफ सफाई यहां कर लेती हूं जो भी सामान नीचे है उपर कर देती हूं और आप लोग अपने हाल चाल कॉमेंट में जरूर लिखा कर ली देखिए मेरा नास्ता बनके तैयार है बहुत ही टेस्टी नास्ता बना रहा है मेरे घर के पास में एक मोर नाच रहा था मैंने का सोचा कि आप लोग को दिखाऊं कितना सुंदर कितना बड़ा मोर है विल्कुल हेल्दी मोर है ले पे कितना सुंदर मेरी तरफ मुह ही नहीं कर रहा है बार बार करने उधर ही किये जा रहा है तो अब डांस कर रहा है मम्मी हाँ मुझे लगा मुझे लगा लगत लगते लिग करते होंगे देखे ऊपर बैठा कितना लंबा है यह इतने बड़े पंक है इनके नहीं फीमेल के पास इतने बड़े पंक नहीं होते हैं दूसरी तरफ जो मैंने दिखाया अभी नहीं वह सब फीमेल है दोनों यह मेल है आईए चलिए बेल तोड़ने चलते हैं तोड़के ले आएंगे इसके बार सर्वत बना के आप लोग दिखाते हैं तो देखिए बेल तुड़वा के लेके आई हूं यूपी बहुत उंचे थे बहुत मस्किल से तुड़वाना पड़ा तो अभी आईए शर्वत बना लेते हैं देखिए मैंने बेल को तोड़ लिया है अब इसका गूदा एक जगह पानी में डाल दिया है उसको हलको भोल ल ठीनी डाल के पीस लें जितनी जरूरत हो अगर किसी को डाइबिटी इस है तो भाई चीनी न ga डाले तरहें के से गूदे को शोन से निकाले और एक जगह देखिए पानी में डालके मैंने इसमें थोड़ा सा स्गर अनुए अब इसको मिश्न कर लेंग और फ्यैंटीजों ज इसको अच्छे से चला लेंगे, ये बहुत अच्छा है, बिलकुल शेक जैसे तयार हो जाता है, खूब गाड़ा सर्वत बनता है, देखिए इस तरीके से स्पून से निकालें, बहुत आसानी से निकल जाता है, कुछ बेल जो है, थोड़े से कड़े होते हैं, इन्मू का निकालना आप देखिए, तुरंथी इत्तम आसानी से निकल जाता है, जो अच्छा पका होता है, बहुत आसानी से निकल जाता है, अगर कोई थोड़ा से कच्छा रहता है, उसको निकालने में दिक्कत होती है, इस तरह निकाल लिया अब इसको जो है मिक्सी को चर्ण कर लेंगे वो बारिक हो जाएगा उसके बाद जो हम पानी में बगुने में डाल रखा है उसको छान के इसमें मिला लेंगे और ठंडा बिलकुल आप चाहें तो आइस डाल लें ऐसे टाइम पे तो न डालें तो टेस्टी सर्वत बनके इसके बाद तैयार है और बहुत है आप लोग भी सर्वत बनाएए और पीजियो अपने कॉमेंट मेरे कॉमेंट बॉक्स में जरू लिखिए थैंक्स पर वाचिन